Welcome to our channel Gyapan Academy. इस वीडियो में हम लोग देखेंगे exercise four पॉइंट थ्री का क्वेश्चन नंबर एट, बहुत ही मज़ेदार तरीका से। यहाँ गौर से देखिएगा क्वेश्चन क्या कह रहा है। इस टाइप का वैसे क्वेश्चन भी हम आपको बता चुके हैं, लेकिन फिर भी इसको समझने की कोशिश कीजिएगा। यहाँ बोल रहा है a train travel three hundred sixty metre kilometre at the uniform speed. If the speed had been five kilometre more it would have taken one hour less for the same journey. Find the speed of the train. पल्ले नहीं पड़ा पड़ेगा। देखिए कैसे कह रहा है, एक ट्रेन है वो समान चाल से चल रही है, जो भी है। मान लीजिए कि आप स्टेशन पर गए होंगे तो ट्रेन देखते होंगे, उसका कुछ स्पीड होता है कि मान लीजिए इतना के स्पीड से चल रही है, ठीक है। हो क्या रहा है, बेचारी ट्रेन को जाना कितना है, तीन सौ साठ किलोमीटर। मान लीजिए कि यहाँ है और यहाँ से इसको जाना है यहाँ तक, पूरा दूरी कितना है, तीन सौ साठ किलोमीटर। याद रखिएगा, यहाँ से यहाँ जाना है कितना है, तीन सौ साठ किलोमीटर जाना है। अब क्या कर रही है, मान लीजिए कि आराम से चल रही है और चलने के बाद ये पहुंच गए तीन सौ साठ किलोमीटर। अब यहाँ पे बोला जा रहा है कि एक आदमी आया, समझिएगा ध्यान से, और ट्रेनवा के स्पीडवा को बढ़ा दिया तो थोड़ा सा फास्ट भागेगी, जाहिर सी बात है। तो जब फास्ट भागेगी तो जल्दी है ना पहुंच जाएगी। मान लीजिए कि अभी यहाँ तीन सौ साठ गई है तो मान लीजिए चार घंटा लगा होगा, जब वो स्पीड चलेगी तो तीन ही घंटा में पहुंच जाएगी, मतलब और स्पीड चलेगी। तो वही बात है, उसके स्पीडवा को जब बढ़ाया गया है, ठीक है, स्पीड को का स्पीड है ये, एस माने स्पीड, स्पीड को बढ़ाया गया है कितना, पाँच किलोमीटर प्रति घंटा। तो बताइए जैसे स्पीड जाएगी ट्रेन तो उसका समय कम लगेगा ना, जल्दी पहुंच जाएगी ना, कम समय में पहुंच जाएगी। क्यों? क्योंकि जाना उतना ही दूर है, स्पीडवा बढ़ गया। तो स्पीड जब बढ़ेगा तो समय क्या लगेगा, कम हो जाएगा। तो देखो समय कितना कम लगा है, एक घंटा कम लगा है, याद रखिएगा। आप बताइए समय बराबर क्या होता है, समय बराबर होता है दूरी बटा चाल। क्या होता है, दूरी बटा चाल। अब आप बताइए, चाल मतलब स्पीड हो गया, ठीक है, इसको चाल बोलते हैं, और ये हो गया आपका डिस्टेंस, ये ठीक है, ये स्पीड हो गया, और ये हो गया आपका टाइम। तो टाइम बराबर डी बाई एस होता है, यानी समय बराबर दूरी बटा चाल। बोल रहा है कि चालवा में अगर क्या करे, पाँच किलोमीटर बढ़ा दे, चाल को स्पीड को कितना बढ़ा दिया गया है, पाँच किलोमीटर, तो समय एक घंटा कम लगेगा। जो भी समय पहले लग रहा था ना, ये पहली वाली ट्रेन में समय लग रहा था, अब ये स्पीड जा रही है तो उससे एक घंटा कम समय लगेगा, ठीक है। तो ये पहले जो समय लगा उसमें से एक घंटा क्या करेंगे, घटा देंगे। यही काम हमको करना है क्वेश्चन में। सबसे पहले चाल हमको नहीं पता है, ये थोड़े पता है कि कितना के स्पीड से चल रही है। अगर मान लीजिए कि पाँच के स्पीड से चलेगी और दूसरा बार में पाँच किलोमीटर और बढ़ा दिएगा तो दस हो जाएगा। यहाँ समझिएगा, माना कि रेलगाड़ी की चाल, इसको एस बोलते हैं, ठीक है। कितना है, एक्स मान लीजिए। कितना दूरी जाना है जी, दूरी तो उसको जाना है कितना, डी बोलते हैं, डिस्टेंस। कितना दूर जाना है उसको, तीन सौ साठ किलोमीटर जाना है, ठीक है। समय हमको नहीं पता है तो समय बराबर यहाँ निकाल लेते हैं। ध्यान से देखिएगा, जब ये पता है तो समय बराबर होता है दूरी बट्टा में चाल, ठीक है। इंग्लिश में इसको लिख देते हैं यहाँ पे, थोड़ा सा अच्छा लगेगा, टी बराबर डी बाई एस। यहाँ ध्यान से देखिएगा, टाइम नहीं पता है छोड़ दो, दूरी कितना है तीन सौ साठ किलोमीटर, उसका स्पीड क्या है एक्स। ये आपका हो गया पहला, इसको मान लीजिए टाइम यहाँ पे पता है, समीकरण एक मान लीजिए। ये पहला ट्रेन का है। दूसरी ट्रेन जो है उसका मान लो कि दो ट्रेन मान के बता रहा है, यहाँ एक ही ट्रेन को बोल रहा है कि उस ट्रेन का क्या कर रहा है, स्पीड को बढ़ा दो। तो जैसे ही थोड़ा सा स्पीड बढ़ेगी तो उतना दूर पहुँचने में समय तो कम लगेगा ही, तो स्पीड वह बढ़ गया है। कितना बढ़ा है, पाँच किलोमीटर स्पीड में अगर उसको बढ़ा दिया जाए स्पीड, ठीक है, इसमें बढ़ाइए तो समय क्या हो जाता है, कम हो जाता है। यहाँ देखिए पहला ट्रेन कितना थी, तीन सौ साठ चल रही थी इतना, स्पीडवा में बोल रहा है कि पाँच किलोमीटर का कर दे, बढ़ा दे, तो समय एक घंटा कम हो जाएगा। तो एक इसमें से क्या कर दे, घटा दे रहे हैं। ये स्पीड जैसे ही बढ़ेगा तो समय एक घंटा कम हो जाएगा, ठीक है। यहाँ देखिएगा ये क्या लिखे हैं, टी एक घंटा कम लग रहा है, कब, जब तीन सौ साठ दूरी जाना हो और उसके स्पीड में पाँच किलोमीटर, स्पीड यही ना है, इसी में पाँच किलोमीटर बढ़ा दे तब। टी बराबर क्या है, टी बराबर यहाँ दिया गया है, यहाँ लिख सकते हैं आप टी बराबर दिया है तीन सौ साठ, वो तो दिया ही है ना, तीन सौ साठ बटा x minus one is equal to तीन सौ साठ, ये उतार दे रहे हैं एक्स प्लस पाँच। यहाँ ध्यान से समझिएगा, पहले ट्रेन का स्पीड था, मान लीजिए कि ये वाला स्पीड था, एक्स वाला ये, ठीक है, सॉरी टाइम निकला है, टाइम में एक घंटा हम कम कर दिए हैं, कब, जब उसके स्पीड में पाँच जोड़ दिए हैं। एक काम करते हैं, एक जात को एक जगह लाते हैं, ई वाला को इसके पास लाते हैं, एक नंबर यही ना है, नंबर को भेज देते हैं, तो तीन सौ साठ बटा एक्स, ई जोड़ में है, एन आएगा तो क्या में हो जाएगा, घटाव में हो जाएगा, अब बटा एक्स प्लस पाँच, ई माइनस में इधर जाएगा तो प्लस में एक हो जाएगा। इसको बट्टा का घटाव सॉल्व कीजिए, ये हो जाएगा एक्स प्लस फाइव, ये भाग दीजिएगा तो एक्स से एक्स कटेगा, तीन सौ साठ इंटू एक्स प्लस फाइव, ये कट जाएगा तो हो जाएगा तीन सौ साठ x is equal to one. ये गुणा करो, गुणा कीजिएगा तो क्या, तीन सौ साठ में एक्स से गुणा कीजिएगा तो तीन सौ साठ एक्स, तीन सौ साठ में पाँच से कीजिएगा तो कितना हो जाएगा जीरो, पाँच छः तीस के जीरो, अट्ठारह सौ होना चाहिए, ठीक है। और ये माइनस में तीन सौ साठ एक्स और बट्टा में ये गुणा कीजिए, एक्स में ब्रैकेट के बाहर जो भी होता है गुणा होता है, एक्स में एक्स है तो एक्स स्क्वायर और ये हो जाएगा पाँच एक्स बराबर में वन। जब बीच में बराबर होता है तो तिरछा तिरछी गुणा होता है, ठीक है।
ये कट जाएगा, प्लस में है माइनस में कट जाएगा, इधर का बचा अट्ठारह सौ बचा, ठीक है। और यहाँ गुणा कीजिएगा तिरछा तिरछी, तो वन में कितना से भी गुणा कीजिए, बेचारा बहुत शरीफ है, ठीक है। इसमें कुछ भी से गुणा कीजिएगा वन में दो से तीन से, तो कहता है मेरा बात नहीं रहेगा तुम्हारा ही बात रहेगा। दो में एक से गुणा दो, दो में तीन से गुणा तीन, ये नहीं यही लिखा जाता है, एक मतलब सबका बात मान जाता है, ठीक है। यहाँ देखिए इधर बचा कितना एक्स स्क्वायर और बचा कितना प्लस फाइव एक्स, ये प्लस में है इधर जाएगा तो माइनस में, तो यहाँ हो जाएगा x square plus five x minus अट्ठारह सौ, जीरो इधर नहीं इधर लिखते हैं, अच्छा दिखेगा खूबसूरत दिखेगा। अब बताइए कि आपका जब समीकरण ये तैयार हो गया तो ये फर्स्ट इंटू लास्ट पर बना लीजिए, या फिर द्विघात का फॉर्मूला भी जानते हैं उससे भी बन जाएगा। तो वही काम कीजिए ना यहाँ पे, या तो द्विघात का फॉर्मूला लगाइए या फिर फर्स्ट इंटू लास्ट पर तोड़िए। वैसे हम फर्स्ट इंटू लास्ट पर तोड़ रहे हैं, आपको फॉर्मूला लगाना है तो लगा सकते हैं। ये हो जाएगा आपका, अच्छा हम यहाँ पे लिख सकते हैं पैंतालीस एक्स माइनस चालीस एक्स, चालीस में से पैंतालीस जाएगा तो कितना बचेगा पाँच। अब चालीस और पैंतालीस को गुणा कीजिएगा, पैंतालीस में चालीस है तो हो जाएगा पाँच चौका बीस कीजिए, चार चौका सोलह और दो अट्ठारह, टोटल कितना हो जाएगा अट्ठारह सौ, ठीक है। और ये हो जाएगा आपका अट्ठारह सौ। हम क्या किए हैं इसको तोड़े हैं दो हिस्सा में, ठीक है। ये दोनों में कुछ मिल रहा है एक जैसा कॉमन, एक्स मिल रहा है तो एक्स बाहर हो जाएगा एक्स प्लस पैंतालीस, ठीक है। और यहाँ देखिए यहाँ कॉमन क्या होगा, माइनस में चालीस कॉमन लीजिएगा तो हो जाएगा एक्स, जब माइनस कॉमन होगा तो सब सिंबल बदलता है, ये हो गया प्लस में एक्स, इसमें से चालीस निकाल देना है दोनों में से, और यहाँ बचेगा पैंतालीस, चालीस में पैंतालीस से गुणा कीजिएगा अठारह सौ हो जाएगा, ठीक है। अब एक काम, एगो बाहर वाले लिखिए एक्स माइनस चालीस, एगो अंदर वाले लिखिए एक्स प्लस चालीस, पैंतालीस बराबर में सबका क्या है जीरो। इसको एक बार जीरो के बराबर एक्स माइनस पैंतालीस बराबर जीरो, तो x बराबर माइनस में इधर गया तो प्लस में पैंतालीस, ठीक है। चालीस है ना जी, चालीस होगा, यहाँ पे चालीस हो गया। x का मान कितना आया चालीस आया, तो बस हो गया ना। जब x का मान चालीस आया और x अब क्या माने, माना कि रेलगाड़ी की चाल कितना है x, और वही तो निकालना था, find the speed of the train, train की चाल, तो चाल कितना है चालीस किलोमीटर प्रति घंटा। अगर उसमें पाँच किलोमीटर बढ़ाइएगा तो उसका समय क्या हो जाएगा, कम हो जाएगा। तो उम्मीद करते हैं कि आपको इस समझ में आया होगा। हम ट्रेन की चाल निकाल दें, यहाँ लिख सकते हैं रेलगड्डी, ठीक है, की चाल कितना हो जाएगा x हो जाएगा, तो x मतलब कि चालीस हो जाएगा, तो ये आपका चालीस किलोमीटर प्रति, मतलब चालीस किलोमीटर प्रति घंटा हो गया। यहाँ पे लिख सकते हैं चालीस किलोमीटर प्रति घंटा। तो एक बार इसका लीजिए स्क्रीनशॉट, और उम्मीद करते हैं कि आपको बहुत ही बेहतरीन और धमाकेदार तरीके से समझ में आया होगा। तो बिना देर किए हम लोग देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन।